लाल पांडा जायंट पांडा की तरह भालू के परिवार से ताल्लुक रखता है। ये अभी विलुप्ति की कगार पर है। लाल पांडा आइलोरस फुल्जेंस परिवार का हिस्सा है। चलिए जानते हैं मज़ेदार तथ्य इस अनोखे जीव के बारे में। लाल पांडा के नाम से ही पता चलता है कि यह लाल रंग के होते हैं। लाल पांडा भूरे भूरे फर और गरगरीले पूंछों के साथ एक आदरणीय वन्यजीव है। अलग अलग प्रकार की खुशबू का पता लगाने के लिए लाल पांडा अपनी जीभ का इस्तेमाल करते हैं। लाल पांडा पूर्वी हिमालय और चीन के कुछ क्षेत्रों में प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। इनका प्राकृतिक आवास नेपाल, भूटान, भारत, म्यांमार और दक्षिण पूर्वी चीन जैसे देशों में है। ये क्षेत्र ठंडे पहाड़ी भूभाग और घने जंगलों को शामिल हैं, जो लाल पांडा के आवास के लिए उपयुक्त होते हैं। दुनिया का सबसे पहला जीवित लाल पांडा लंदन के चिड़ियाघर में 22 मई अठारह सौ उनहत्तर में रखा गया था। लाल पांडा अपना ज़्यादातर समय पेड़ पर ही बिताते हैं और पेड़ पर ही सोना पसंद करते हैं। लाल पांडा बांस की मुलायम टहनियों और पत्तियों को अपने आहार का हिस्सा मानते हैं। इसके अलावा ये फल, बेरियां, फूल, कीड़े और पक्षियों के अंडे भी खाते हैं। लाल पांडा जमीन पर बहुत ही स्लो चलते हैं। ये दिन में तेरह घंटे तक भोजन की तलाश करने में और खाने में निकाल देता है। लाल पांडा खेलने और खुदाई करने में पसंदीदा हैं, जैसे कि वे अपने बचपन के खिलौनों के साथ खेलते हैं। ये खिलखिलाहट और जिज्ञासा से भरपूर होते हैं और उन्हें देखकर सुखद महसूस होता है। Red panda जंगल में कई प्राकृतिक शत्रुओं से लड़ते हैं, जैसे कि बड़े मांसाहारी और पक्षियों से। आमतौर पर Red Panda के प्राकृतिक शत्रु में हिम तेंदुआ, मार्टिन और कुछ प्रकार के गरुड़ शामिल है। लाल पांडा का वजन तीन से छह किलोग्राम के करीब होता है। इनकी लंबाई करीब दो से तीन फुट तक होती है। वहीं उनकी पूंछ की लंबाई भी करीब दो फीट तक होती है। सर्दी के मौसम में लाल पांडा का वजन पंद्रह प्रतिशत कम हो जाता है। लाल पांडा बिल्ली से थोड़े ही बड़े होते हैं पर यह शाकाहारी होते हैं। मादा और नर लाल पांडा दिखने में एक जैसे ही होते हैं। दुनिया भर के अस्सी चिड़ियाघर में Red Panda को देखा जा सकता है। लाल पांडा का औसतन जीवन काल चौदह साल का होता है। आज ये दुर्लभ जीव विलुप्ति की कगार पर है और इसको लुप्तप्राय जीव में शामिल किया गया है। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें और हमारी इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। देखने के लिए धन्यवाद।